हाय गाइस, कैसे हो? तो गाइस आज के इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा, अगर आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, can turn on torch because the light is being use the another app, तो guys use by another app, तो आपको कुछ इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है सैमसंग मोबाइल में जब भी आप फ्लैश लाइट को जलाते हैं। तो आज के इस वीडियो में ना मैं आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को जो ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स, तो ऐप्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कैमरा ऐप पे क्लिक करना है और कैमरा ऐप पे क्लिक करने के बाद स्टोरेज पे जाना है और इसका जो है क्लियर डेटा क्लियर कैसे कर देना है, ये कर देना है। और यहाँ पे ना आपको फोर्स स्टॉप कर देना है। तो, तो यहाँ पे ना मैं बैक आ चुका हूँ, तो यहाँ पे ना हम फिर जाएंगे कैमरा ऐप पे और यहाँ पे ना आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिलता है, ये आपको कर देना है। उसके बाद आपको ट्राई करना है कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स होती है नहीं होती है, देखते हैं। तो अभी भी देख सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम में जो है सुधार नहीं है, यहाँ पे सेम वही प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो अभी भी ये जो प्रॉब्लम है वो फिक्स नहीं हुई है। तो अब आपको एक काम करना है, आपको अपने, अपने डिवाइस की पावर बटन को प्रेस करके रखना है। उसके बाद आपकी स्क्रीन पे रिस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको रिस्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रिस्टार्ट पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो फ़ोन है वो स्विच ऑफ हो जाएगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे ना मैंने अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर दिया है, तो रीस्टार्ट कर देना है, इससे ना आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। मुझे पता है बहुत सारे लोगों की जो प्रॉब्लम है वो एक दो ट्रिक के बाद ही ठीक हो जाती है और बहुत सारे लोगों की, की जो प्रॉब्लम है वो तुरंत ठीक नहीं होती है, कोई बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे ना मेरा फ़ोन ऑन हो चुका है, तो यहाँ पे ना मैं अनलॉक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ना मेरा फ़ोन जो है अनलॉक हो चुका है। अब आपको ट्राई करना है कि आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हुई है या नहीं हुई। इसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जानी चाहिए, क्योंकि रिस्टार्ट करने के बाद ये जो torch से रिलेटेड, फ्लैश लाइट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाती है। तो यहाँ पे ना मेरी भी प्रॉब्लम जो है फिक्स हो चुकी है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे ना मेरी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो चुकी है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरी जो फ्लैश लाइट है वो जल रही है। तो कुछ इस तरह से जो है आप इस प्रॉब्लम को जो है ठीक कर सकते हैं। पर मैं उन लोगों के लिए एक बात बताना चाहूँगा जिन लोगों की जो प्रॉब्लम है वो अभी भी फिक्स नहीं हुई है। मुझे पता है हाँ आपकी प्रॉब्लम बड़ी है, ये जो मैंने आपको ट्रिक बताई है वो शायद आपके फ़ोन में वर्क नहीं कर रही हो। तो इसके लिए ना मैं आपको एक और ट्रिक बताऊंगा। तो इसके लिए आपको को क्या करना होगा, आपको जाना होगा प्ले स्टोर पे और यहाँ पे ना आपको कोई भी फ्लैश लाइट ऐप को जो है इंस्टॉल कर लेना है। Third party third party flash light app को जो है इंस्टॉल कर लेना है।
तो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है, टाइप टाइप कर देना है फ्लैश लाइट app. जैसे आप ये करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऐप्स जो हैं देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे ना इस ऐप को मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। ऐप इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ी देर आपको यहाँ पे वेट करना है। मेरा इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। तो ओपन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। तो आप।